हे गाइस, जय हिंद। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी फैमिली 24 by 7 CA zone में। तो यहाँ पे आज का जो हमारा सेशन है इसमें Political Science के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको करवाने वाला हूँ। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं अपने आज का सेशन। और स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे बोलूँगा कि अगर आप हमारी क्लास को पहली बार अटेंड कर रहे हैं तो ये जो टाइम टेबल आपके सामने है इसको फॉलो कर सकते हैं। और अब तो हम ये टाइम टेबल से भी एक्स्ट्रा क्लासेस आपको दे रहे हैं जिससे आपका जो कोर्स है वो पर्टिकुलर टाइम में कंप्लीट हो जाए और आपको एंट्रेंस एग्जाम में वो वो क्वेश्चंस देखने को मिले जो आपने पढ़े हुए हैं। चलिए स्टार्ट कर देते हैं। और फैमिली में नए तो फैमिली को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दें जिससे एक भी क्लास आपसे मिस ना हो, क्योंकि अब नहीं तो कभी नहीं। तो टाइम को वेस्ट मत करिए। और अगर आपको नहीं पता है कि किस कोर्स के लिए क्या पढ़ना है तो देरी मत करिए, ये दोनों वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप Telegram चैनल हमारा ज्वाइन करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक है, वहाँ पे आपको ये दोनों ही वीडियोस का लिंक मिलता रहेगा। और कुछ भी अगर परेशानी, दिक्कत, प्रॉब्लम प्रॉब्लम है आपको या डाउट है तो वहाँ पे आप हमसे डायरेक्ट भी पूछ सकते हैं, स्टूडेंट से भी डिस्कस कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहला हमारा है, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आपको डायरेक्ट फैक्ट वाइज हैं, वन लीनियर, और कुछ क्वेश्चंस आपको यहाँ पे एमसीक्यू भी देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो चीज़ों को समझते हुए चलिए, बाकी सब चीज़ इंपॉर्टेंट है यहाँ पे जो हम करवा रहे हैं। तो Cuban missile crisis occurred in, तो 1962। डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन बनेगा कि यहाँ पे क्यूबन मिसाइल क्राइसिस कब हुआ था, तो 1962 आपको ईयर जो है याद करना है। Which of the following was not a member of not NATO? तो NATO, North Atlantic Treaty Organization, important है ये अब क्योंकि हाल फिलहाल में चर्चा में भी है रशिया और यहाँ पे यूक्रेन का जो वॉर क्राइसिस चल रहा है, तो यहाँ पे नाटो से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है, इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसमें से कोई भी नन ऑफ these answer हो जाएगा। नाटो में कितने सदस्य हैं और कौन-कौन सदस्य हैं, कौन-कौन से मेंबर्स हैं और कितने मेंबर्स हैं, ये आप लोगों को कमेंट करके बताना है, जिससे आप लोगों को भी पता चल जाएगा और जो अदर स्टूडेंट्स कमेंट्स देखेंगे तो उनको भी पता चल जाएगा। बाकी जो भी कमेंट करेगा तो उसका कमेंट मैं पिंड भी कर दूंगा, जिससे सबको वहाँ पे दिखाई देता रहे। नेक्स्ट अगर हम देखें तो यहाँ पे which of the following was not a member of S E A T O, SEATO. ठीक है, नाटो तो सबने सुना है, लेकिन अब यहाँ पे सियाटो है, एस ई ए टी ओ। तो इसका अगर हम करेक्ट आंसर देखें तो आपका यू एस एस आर जो है सोवियत यूनियन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, is not a member of SEATO. SEATO को फुल फॉर्म क्या है, अगेन आपको कमेंट करके बताना है। और जो भी हम कह रहे हैं कि आपको कमेंट करके बताना है, it is useful for you, it is essential for you, important है आपके लिए। ठीक है, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। सो अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, which among the following statements does not reflect the objectives of NAM, N A M NAM. तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शंस आपके सामने हैं, लेकिन अगर करेक्ट ऑप्शन की बात करें तो आपका जो करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा आपका option number C, following a policy of neutrality on global issues.
ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा अगर हम बात करें तो in 1945 the allied forces included the US, Britain, USSR and France. तो 1945 में जो एलाइड फोर्सेस थी उसमें कौन-कौन शामिल था? तो US, America, Britain, UK, USSR, Soviet Union या फ्रांस। ओके, तो ये जो है चार कंट्रीज़ याद रखना आपको इंपॉर्टेंट है, चारों का नाम। और कन्फ्यूजन होगा, I know कि आपको, आप लोग ये भी सोच रहे होंगे कि कैसे याद रखेंगे, तो इसका एक ही तरीका है, वो ये कि आप जो है बार बार रिवाइज़ करो। अभी आपके पास बहुत सारा टाइम है तो उस टाइम को कंज्यूम करो और जितनी भी बार आप चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो रिवाइज़ करो। एंट्रेंस एग्जाम के पहले जाने से पहले भी आप उस चीज़ों को रिवाइज़ करिए। बाकी आपको मॉडल पेपर जो है वो तो मिल ही रहे हैं, हम भी आपको अपनी तरफ से जो भी क्वेश्चन हैं आपके 100 120 वो आपको मॉडल पेपर देंगे। लेकिन उससे पहले जो आपका काम है वो ये सब चीज़ें पढ़ना है, तो उसको अभी आप ध्यान देखिए, ध्यान दीजिए, क्योंकि यहाँ पे जो आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम है उसमें एक एक नंबर से भी सिलेक्शन रुकता है और हो जाता है। तो ध्यान रखिए एक एक क्वेश्चन के लिए आपको यहाँ पे फाइट करनी है। नेक्स्ट अगर हम देखें तो यहाँ पे the main countries of Axis powers, तो अगर हम एक्सिस पावर की जो मेन कंट्रीज़ हैं उनकी बात करें तो जर्मनी, इटली और जापान यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा। अमेरिकन प्रेसिडेंट कैनेडी ने बोला है कि cold war is a long twilight struggle. तो क्वेश्चन आएगा आप, आपके सामने कि who called cold war a long twilight struggle, तो answer is American president Kennedy. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वन लीनियर है ये, तो CENTO came into existence in तो 1955। सेंटो का फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में आप लोग को छापना है। 1955 में ये एग्जिस्टेंस में आया था। Which among the following statements about the cold war is wrong? Cold war से रिलेटेड यहाँ पे रॉन्ग है। तो it was a competition between the US and Soviet Union and their respective allies. It was an ideological war between the superpowers. It triggered off an arms race. The US and USSR were engaged in direct wars. तो ऑप्शन डी यहाँ पे रॉन्ग हो जाएगा। The US and USSR were engaged in direct wars, ये यहाँ पे ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। क्वेश्चन को भी ध्यान से पढ़िए, कभी-कभी आपसे पूछ लेता है क्या इसमें से रॉन्ग है और कभी-कभी आपसे पूछ लेता है क्या इनमें से राइट है। तो ये भी चीज़ आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, तब ऑप्शंस को भी अपना जो है एनालाइज करिए, तब आंसर दीजिए। वेस्टर्न अलायंस जो है इसमें फाइव कंट्रीज इन्वॉल्व थी। कौन-कौन सी नाम आपके सामने है? USA, Great Britain, France, Italy और जर्मनी। ठीक है, जिसे हम फाइव कंट्रीज की बात करें तो वेस्टर्न अलायंस इसमें फाइव कंट्रीज इन्वॉल्व थी, USA, Great Britain, France, Italy and West Germany. Okay, moving on, next यहाँ पे बात करें तो USA dropped two atomic bombs on the Japanese cities of Hiroshima and Nagasaki.
Were dropped in 1945। कब ड्रॉप किया था? तो 1945 में ड्रॉप किया था। जो दो एटॉमिक बॉम्ब्स थे उनका नाम क्या था ये आप लोगों को कमेंट करके बताना है, और किस कंट्री में कौन सा बॉम्ब गिराया गया वो भी आपको साथ में लिखना है, ठीक है। आगे बात करें तो यहाँ पे USSR intervened in Hungary, Hungary Budapest in 1956। कब? 1956 में यूएसएसआर ने इंटरवीन किया था हंगरी में। नेक्स्ट अगर हम देखें तो the main countries of allied forces during second world war is, तो USA, Great Britain, USSR and France, ये सब कंट्रीज इन्वॉल्व थी। जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था तब जो एलाइड फोर्स थी उसमें मेन कंट्रीज थी ये। सो दैट्स इट। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। आई होप सो कि आपको समझ में आया होगा कि अच्छा यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है, और अगर नहीं आया है तब भी आप इन चीज़ों को ध्यान रखिए, पढ़िए, रिवीजन करिए। एंट्रेंस एग्जाम जब होगा तब आपको समझ में आ जाएगा कि आपने जो पढ़ा है वो कैसा पढ़ा है। बाकी यार एक क्लास से कुछ नहीं होगा, मैं फिर से बोल रहा हूँ, आप ये मत समझिए कि आपने ये वाली क्लास कर ली इसका मतलब दैट्स इट, आपका entrance exam qualify. No bro, यहाँ पे आपको चीज़ें समझनी पड़ेंगी। आपको यहाँ पे जो आपका एंट्रेंस एग्जाम है उसके लिए एक एक क्लास प्रिपेयर करनी पड़ेगी। आने वाले दिनों में जो और जो हमारे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो भी मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। ये तो आपकी आ, कुछ ही क्लासेस हैं, ठीक है। ऑलरेडी यहाँ पे बहुत सारी जो प्लेलिस्ट हैं वो बनी हुई हैं, तो आप उस पर देख सकते हो, चेकआउट ऑल दोज प्लेलिस्ट, क्योंकि वहाँ पे सभी प्लेलिस्ट में हर एक प्लेलिस्ट में एक एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्लास है, और उस इंपॉर्टेंट क्लास में हर एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आपके एंट्रेंस एग्जाम के पर्पज़ से इंपॉर्टेंट है। सो सब चीज़ कवर करिए, तभी ऑल ओवर मिला के आपकी जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो उसका जो आपका परफॉर्मेंस रहेगी वो बनेगा। ओके, सो मेहनत करिए, बाकी सब चीज़ अच्छा होगा। आज की क्लास में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।